हाई नमस्ते मैं हूँ दिपान निता और आपको स्वागत है मेरी चैनल कुप्वे दिपाम है आज में बनाने चाहिए हूं कश्मीरी आलू दम यह बहुत ही पॉपलर डिश है और यह खाने में बहुत टेस्टी होता है तो चली अब बनाना चुरू करते हैं कश्मीरी आलू द पेस्ट 2 बरे चम मैच लत्ने कोवेम हूं का पूस्ट एक चोटे चम मैच अद्रक पेस्ट एक चोटे चम मैच द़्ही एक सितके ég घप बनेक कटा हुआ धनियाँ बनाना पता आधा कम। आजू का पेस्ट एक सितके आधा चं मैच हल्दी पाउडर आदा-चोटा चप गरम मसाला पाउड़र एक दिहा चोटे चम्यच जूरा पाउडर आधर चोट侠मच धनिया पाउड़र आधर चोट चम्यच नमक स्वाथ के अनुसार छोटी एलाइज ची 3-4 थाच सॉफ पाउड़र है चोटे चम्यच सरकुरतौका तिल 3-4 बर хват मज्डमर्जू पहले हम ग्यास काउन कけて किराई चलाएंगे इसके बाद हम इसमें एक ब्राइज भम सरसों का तेल डालेंगे तिल थोरा से करम होते ही, हम इसमें थोरा सा हल्दी पाउडर और थोरा सा लालमेज पाउडर डालेंगे इसको थोरा सा मेला लेंगे इसके बाद हम इसमें उबले हुए आलू को दे देंगे तीन से चार मिनिट के लिए हम आलू को मीडियों ग्लेम में फ्राई करेंगे तेल में हल्दी पाउडर और लार्मिज पाउडर देने से फ्राई करने पर आलू का गलर बहुत ही अच्छा आएगा आलू फ्राई हो गया है आलू का गलर भी बहुत अच्छा आएगा अब हम इसको निकाल लेंगे अब हम कराय में दूबरी जमत सरसों का देल डालेंगे तील गरम होते ही हम इसमें छोटी लाईफी तोर के डाल देंगे इसके बाद हम इसमें देंगे लसन का पेस्ट लसन को हम तेल में थोड़ा से मेला लेंगे अब हम इसमें देंगे अध्रक का पेस्ट पेयाज का पेस्ट और इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे और इसको हम थोड़ी तेल तेल में पकाएंगे अब हम इसमें देंगे हली पाउडर लालमिच पाउडर जीरा पाउडर धनिया पाउडर और सॉफ पाउडर इसके बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे इसके बाद हम इसमें देंगे काजू का पेस्ट और अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें देंगे देंगे और देही का कटोरी में दोड़ा से पाणी डालके वो पाणी हम इसमें देंगे और बहुत अच्छी तरीके से हम इसको मिला लेंगे अब हम इसको तीन से चार मिला के लिए पकाएंगे ताकि तेल मसाली से अलग हो जाए और मसाल अच्छी से पक जाए ये देखिए मसाली से तेल अलग हो गया है अब हम इसमें देंगे फ्राई किया हुआ आलू और आलू के साथ मसाली को बहुत अच्छी तरीके से मिला लेंगे इसके बाद हम इसमें देंगे स्वाद अनुसा नमक और नमक के साथ इससे फिर सच्छी से मिलाएंगे अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर और फिर से अच्छी से मिलाएंगे अब हम इसको दो मिनिट के लिए एक्दम स्लो फ्लेम में धगके रख देंगे अब हम धगकन खोलेंगे अब इसके उपर कटे हुए दनियापता डालेंगे और इससे सर्फ कर देंगे यह हमारा तयार है कश्मीरी आलू तब आप इसे गरमा गुरम रोटी पराथा या राइस के साथ सर्फ कर सकते हैं अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप मेरी वीडियो पे लाइक के लिए और मेरी चैनल को सब्सक्राब चरूर करें कर दो झाल झाल